आज हम देखते हैं शियानचू शीजी के सेट पे उसे मनाने के लिए इतना बड़ा गुलाब का बुके ले आता है। बहुत टाइम हो चुकी थी शीजी ने शियानचू से बात नहीं की थी। बेचारा शियानचू भला कितने दिन उससे दूर रहता। शीजी का भी कहाँ मन लग रहा था उसके बिना, तो वो भी जल्दी मान जाती है। शियानचू शीजी को आइसक्रीम खिलाने ले आता है। शीजी को स्ट्रॉबेरी फ्लेवर पसंद है देख शियानचू को याद आता है बचपन में उसके पार्टनर को तो चॉकलेट फ्लेवर पसंद थी। फिर से बेचारा कंफ्यूजन में पड़ जाता है। वहाँ शाओ एक छोटा सा रोबोट बनाया था जिसके अंदर वो अपनी बातें सेट करना चाहता था। शीना को वो सामने से बोल नहीं पाता अपने दिल की बात, इसीलिए ये सब कर रहा था। लेकिन वो समझ ही नहीं पा रहा था कि उसे बोलना क्या है, कहाँ से शुरू करना है, कैसे शुरू करना है। अगले सीन में हम देखते हैं बाई आखिरी बार के लिए स्टूडियो आता है। उसका यहाँ का काम ख़त्म हो चुका था तो उसे फिर से विदेश लौटना था। ऐसे में शीना उसे फ़ोन करके स्टूडियो के अंदर जाने के लिए बोलती है चाबी लाने। बाई जब अंदर आता है तब ये तीनों उसे सरप्राइज़ देते हैं। बाई का बर्थडे सेलिब्रेशन के लिए तीनों ने मिलके प्लान बनाया था। ये सब देख बाई इमोशनल हो पड़ता है। उसके अंदर गिल्टीनेस काम करती है। वो कहता है आज उसका बर्थडे नहीं था। वह शाओ अपने रोबोट के साथ पूरी तरह से तैयार था। उसने सोचा था शीना को फ़ोन करके बुलाएगा और उस रोबोट से जो काम करवाना था उसे वो करवाएगा। पर शीना का फ़ोन साइलेंट हो रखा था। ऊपर से बाई ने जो माहौल बना के रखा था उसमें सबका मूड ऑफ हो चुका था। बाई अपना सारा दोष, सारी गलती कन्फेस करता है। शीना का दिल बहुत सॉफ्ट था तो वो बाई पे ज़्यादा गुस्सा नहीं दिखा पाती, पर हुएंजी उसे भर भर के सुनाती है। बाई जब जाने के लिए दरवाज़ा खोलता है तब बाहर शाओ खड़ा होता है। शाओ आके ही शीना को अपना फ़ोन चेक करने के लिए बोलता है। शीना तो घबरा जाती है। शाओ ने उसे इतनी बार फ़ोन किया था देख। बाई अभी तक वही खड़ा था। शीना शाओ को बाई के बारे में बताना नहीं चाहती थी। उसे पता था शाओ को पता चलने पे वो बाई की हालत ख़राब करके रख देता। मैचेस लाने के बहाने वो बाई को भेज देती है। शेंग विंजी को यहाँ ले आता है ताकि शाओ और शीना बात करके अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सके। शीना शाओ से पूछती है उसके हाथ में क्या है। शाओ की जगह विंजी कहती है वो रोबोट उसके लिए है, उसने कंपनी के लिए जो कुछ भी किया था ये उसकी गिफ्ट है। शाओ शीना को वो दे के चला जाता है। शीना विंजी और शेंग से बाई को वापस बुला के लाने के लिए बोलती है। शीना को उससे बात करनी थी। बाई के ज़रिए उसे जानना था कि कौन उसके पीछे इन्वेस्टिगेट कर रहा था। अगले सीन में हम देखते हैं बाई शीना से बात करने आता है। शीना उससे कहती है वो उसके साथ कॉर्पोरेट करे, वो ऐसे प्रिटेंड करे जैसे कुछ हुआ ही ना हो, सब पहले जैसा ही है। वो उसकी मदद करे ये जानने में कि इन सब के पीछे कौन है? वहाँ ये दोनों बात कर रहे थे। ऐसे में रोबोट में से आवाज़ आती है आई लाइक यू. उसके बाद ही पावर ऑफ हो जाती है। अगले दिन शेंग शाओ से इस बारे में बात करता है कि उसने शीना को जो रोबोट दी थी उसका तो पावर ही ऑफ हो गया था। वहाँ बाई शियांचू की दीदी की सेक्रेटरी से कहता है उसे एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिली है, जाने से पहले वो उसके बॉस से मिलके उन्हीं को वो इन्फॉर्मेशन देना चाहता है, अगर वो नहीं आई तो उसे भी इन्फॉर्मेशन नहीं देनी। बाई के कहने पर शियांचू की दीदी उससे मिलने के लिए राज़ी हो जाती है और कहाँ मिलना है वो भी बताती है। अगले दिन उसके बताए हुए जगह पे ही बाई पहुंच जाता है। शियांचू की दीदी की सेक्रेटरी चेक करके उसे बताती है कि बाई के साथ और कोई भी नहीं है, लेकिन बाहर ये दोनों मास्क पहन के तैयार थे। पर शियांचू की दीदी इतनी बेवकूफ़ नहीं थी, वो शीजी को कॉल करके बुलाती है ताकि उसकी जगह वो बाई बाई से मिलने जाए। शीजी को कुछ पता ही नहीं था उसे किस लिए बुलाया गया था, वो बस शियांचू की दीदी के इशारे पे नाच रही थी। शीना शीजी को देख बहुत हर्ट होती है, उसे विश्वास नहीं हो रहा था शीजी इतने नीचे गिर सकती है कि उसे फॉलो करने के लिए उसने आदमी लगाए थे। शीना अब शीजी से दूर रहना चाहती थी, वो उस स्टूडियो को छोड़ देना चाहती थी ताकि शीजी और शियांचू के साथ उसकी मुलाकात ना हो सके। शीना को एक बात की तसल्ली थी कि उसे बाई जैसा और एक अच्छा दोस्त मिला था। बाई जब शीना को अप्रिशिएट करने उसे पकड़ता है तभी वहाँ शाओ चला आता है, इस बहाने से कि आज शीना को उसके घर जाना था फ्राइड राइस बनाने, लेकिन आज शनिवार नहीं था। वैसे शाओ को बस एक बहाना चाहिए था शीना से मिलने का, फिर चाहे वो बेबुनियादी क्यों ना हो। बेकार सा एक्सक्यूज़ दे के भी शाओ अपना एटीट्यूड दिखा रहा था और ऐसे में रोबोट ऑन हो जाता है और बोलने लगता है शीना आई लाइक यू. कुछ बात होने से पहले ही शाओ उस रोबोट को लेके भाग जाता है। वेंजी शीना को उसके पीछे जाने के लिए बोलती है, पर शीना को लग रहा था वो शायद एक गलतफहमी थी। वेंजी उसे जो भी हो वही उसके साथ क्लियर करके आने के लिए बोलती है। घर जाके शाओ किचन उलट पुलट करके रखा था फ्राइड राइस बनाने के लिए। शीना भी चली आती है वहाँ। जले हुए फ्राइड राइस को खाने से शीना शाओ को बार बार मना करती है, पर शाओ सुनता नहीं। उसे खा के शाओ बेहोश हो जाता है। शीना उसे हॉस्पिटल लेके आती है। डॉक्टर कहते हैं शाओ को वैसा कुछ नहीं हुआ था, वो ठीक था। बाद में शाओ को होश आते वो शीना को उस पे सर रख के सोते हुए देखता है। वो उसके सर पे हाथ सहला रहा था। ऐसे में शेंग और वेंजी के आने से शीना की नींद टूट जाती है। वेंजी जब दोनों को इतने प्यार से रहते हुए देखती है तब वो शेंग को बाहर ले जाती है। शाओ तो एकदम बच्चा बन गया था शीना को पाके। शीजी को जवाब चाहिए थी शियांचू की दीदी से, पर कोई फ़ायदा नहीं होता। शियांचू की दीदी उसे कुछ भी नहीं बताती, ऊपर से उसे ऐसा प्रिटेंड करने के लिए बोलती है जैसे कुछ हुआ ही ना हो।
शीना अब शाओ की देखभाल के लिए उसके घर रहने का फैसला लिया था। शेंग ये जान के बहुत खुश होता है। उससे भी ज़्यादा तो शाओ खुश था शीना को पाके। शीना के सामने वो ज़्यादा से ज़्यादा बीमार रहने का नाटक कर रहा था ताकि इस बहाने उसे शीना का केयर मिले। अगले सीन में हम देखते हैं शाओ शीना को मूवी दिखाने ले आया होता है, पर उसे पता नहीं था वो मूवी एनिमेशन की थी। वो अपसेट हो रहा था, लेकिन शीना कहती है उसे लगा कि वो कॉमिक पसंद करती है तो इसीलिए वो उसे एनिमेशन मूवी दिखाने ले आया। तब जाके शाओ का मन हल्का होता है और कहता है वो इसी वजह से उसे ये मूवी दिखाने लाया। मूवी ख़त्म होने के बाद बारी थी इस रोबोट के टॉपिक को क्लियर करना। इनके बीच जो भी बात होती है वो इनडायरेक्ट प्रपोज करने जैसा होता है। शीना भी चुपचाप उस प्रपोजल को एक्सेप्ट भी कर लेती है। फिर दोनों ही खुश। अगले दिन शाओ का जैसे मन ही नहीं लग रहा था किसी भी चीज़ में। शेंग उससे कहता है कंपनी उसकी है, वो यहाँ का बॉस है, तो उसे काम करने की ज़रूरत तो है नहीं, तो क्यों ना वो शीना से मिलने जाए। शेंग की बातों से इंस्पायर्ड होके बाद में शाओ सारे एम्प्लॉय को भी छुट्टी दे देता है। शेंग कहता है रात में एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, उसे अटेंड करना ही पड़ेगा। पर शाओ ने अपना मन बना लिया था तो वो मीटिंग को अगले दिन दोपहर को रखने के लिए बोलता है। वहाँ ये तीनों नया स्टूडियो ढूंढने निकले थे, पर उन्हें एक भी पसंद नहीं आता। पूरा दिन घूम के भूख भी लगी थी तो तीनों मिलके रेस्टोरेंट के लिए निकल पड़ते हैं। वहाँ शाओ तो घर के अंदर जाने से पहले ही रोमांटिक सीन इमेजिन करने लगता है और अंदर आते ही उसका दिमाग गर्म हो जाता है, क्योंकि शीना घर पे नहीं थी और रोबोट वो यही छोड़ गई थी। वहाँ शाओ बैठे बैठे शीना का इंतज़ार कर रहा होता है और यहाँ पे इनकी बातें ख़त्म ही नहीं हो रही थी। थोड़ी देर बाद वहाँ शेंग आता है। उसे देखते ही शीना शाओ के बारे में सोच के घबरा जाती है और तभी शाओ का फ़ोन भी आ जाता है। शाओ ने शीना से कहा था उस रोबोट को हर वक्त अपने साथ रखने के लिए। शीना उसे घर पे छोड़ आई थी तो शाओ उस पर चिल्लाने लगता है। शीना डर डर के जवाब देती है कि वो डोरेमोन है क्या जो हर वक्त उसे साथ लेके घूमेगी। फ़ोन रखने के बाद शीना घर जाने के लिए बेचैन हो पड़ती है। बाई भी वेंजी और शेंग को अकेले टाइम स्पेंड करने छोड़ जाता है। बाई शीना को घर तक ड्रॉप करने आया था। शाओ ये देख गुस्सा होके अंदर चला जाता है। शीना जाके उसे मनाने लगती है। शाओ का गुस्सा तो ठंडा ही नहीं हो रहा था। शीना उसे रोबोट को पास करने के लिए बोलती है। तब जाके शाओ का गुस्सा थोड़ा सा शांत होता है। शीना उसके लिए फ्राइड राइस बनाने किचन आती है। शाओ ने कहा था जब भी उसका मन करेगा वो रोबोट से उसका कन्फेशन वाली बात सुन सकती है, पर इससे उसके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा।
शीना का फिर भी मन करता है सुनने के लिए। वो बार बार सुनती जाती है और शर्माने लगती है। वह शाओ के पास भी बार बार नोटिफिकेशन आने लगती है, जिससे उसका गुस्सा पूरी तरह से शांत हो जाता है।
बाद में शीना जब शाओ को स्टूडियो छोड़ने का फैसला सुनाती है, तब शाओ भी उससे ज़्यादा नाराज़ नहीं होता, क्योंकि वो भी नहीं चाहता था कि शीना और शियानचू की मुलाकात हो। अगले दिन नए स्टूडियो ढूँढने के लिए शीना तो एकदम रेडी होके आ गई थी, पर वेंजी और बाई बताते हैं कि शाओ ने पहले से ही उनका स्टूडियो ठीक करके रखा है और इस बार का जो स्टूडियो था वो तो पहले से भी ज़्यादा अच्छा था। शाओ को पहले से ही बाई के बारे में पता था। उसे पता था कि किसी ने उसे हायर किया था शीना पे इन्वेस्टिगेट करने के लिए। भले ही इन सब के पीछे शीजी को दिखाया गया था, पर इन दोनों को ही विश्वास था कि इन सब के पीछे शीजी नहीं थी, बल्कि इसका मास्टरमाइंड कोई और ही था। पर बाई को ये भी विश्वास था कि शीजी जब उसके कहने पर वहाँ आई थी, इसका मतलब शीजी भी बहुत कुछ जानती थी। शाओ बाई को पैसे देना चाहता है ताकि वो शीना की ज़िंदगी से दूर हो जाए, पर शीना ने बाई पे जो विश्वास दिखाया था वो बाई के लिए बहुत कीमती थी। अब उसे पक्की दोस्ती निभानी थी।